अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे Ramazan special crispy bread parcel और ये वो ब्रेड पार्सल है जिसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। थोड़ी सी ब्रेड से ढेर सारे पार्सल जो है ना बनकर तैयार हो जाएगा। खाने में ये इतनी लजीज है, इतनी शानदार है, एक बार खाओगे तो आप यकीन मानिए बार बार इसे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले जो कि एक बर्तन में हमें कुकिंग ऑयल डाल दिया थ्री टेबल स्पून और साथ में यहाँ पर एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया। इस पेस्ट को हम दरमियानी आंच में कुछ सेकंड के लिए यहाँ पर भून लेना है। इसका जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना हल्का फ्राई हो गए हैं। अब यहाँ पर हम शामिल करेंगे कीमा। यहाँ पर मैंने चिकन कीमा लिया है, आप चाहे यहाँ पर बीफ कीमा भी ले सकते हो, आपको जो मर्जी है वो भी ले सकते हो। अभी हम क्या करेंगे, इसे तेल के साथ इस कीमा को अच्छे से मिक्स करेंगे। तीन से चार मिनट ऐसे ही हमें लगातार चलाएंगे और इसे भून लेंगे। इसके इससे क्या होगा, हमारा जो कीमा का कलर भी चेंज हो जाएगा और अच्छे से पक जाएगा। तो देखिए इसका कलर चेंज हो गया। आप कोशिश करें यहाँ पर बारीक वाला कीमा यूज़ करें, तब जाके जल्दी ये पक जाएगा। तो अब यहाँ पर कुछ मसाला हम इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम शामिल करेंगे एक टीस्पून नमक, कम या ज़्यादा आप आपके हिसाब से कर दीजिए। हाफ टी स्पून यहाँ पर हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर, साथ ही साथ यहाँ पर हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और इसके साथ शामिल करेंगे ज़ीरा पाउडर एक पिंच और साथ ही साथ यहाँ पर ऐड करेंगे आधा टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर। बस इतना ही मसाला डाल के हम अच्छी तरह से और दो से तीन मिनट इसे मिक्स करते हुए मिलाएंगे। दोबारा से इसे हम मसाला के साथ अच्छी तरह से मिक्स करते इसे हम 10 से 15 मिनट पकाएंगे। मैक्सिमम ये पकते हुए 10 से 15 मिनट टाइम लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए हमने मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर हम कुछ सामान शामिल करेंगे। यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ चप करके काट के लिया है। यहाँ पर मैंने तीन चार बड़ी साइज़ का प्याज को मैंने ऐसे डाल दिया है और यहाँ पर मैंने एक गाजर को ग्रेट करके डाल दिया है। सब्जियाँ आप आपकी पसंद का जो भी सब्जी आपके पास है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। सब्जियाँ ऐड करने के बाद फिर से हम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से ऐसे ही भूनेंगे। प्याज का जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। फिर से हम ढक्कन लगा के इसे और दो तीन मिनट इसे पकाएंगे। 10 से 15 मिनट में हमारी जो कीमा है ना वो अच्छी तरह से पक के तैयार हो गए हैं। ऑयल भी छोड़ दिया है, आपको पता चल रहा होगा देखने में। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा कोई पानी यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है। कीमा का जो पानी है ना इससे ये पक जाएगा आराम से। तो यहाँ पर लास्ट में हम शामिल करेंगे एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। ये ऑप्शनल है, डाल सकते हो, नहीं डाल के भी बना सकते हो। बस यहाँ पर हमारा जो स्टफिंग है वो तैयार हो गए। इसे रख देते हैं अलग ठंडा होने के लिए।
अब अगला स्टेप जो है, यहाँ पर मैंने स्लाइस वाली ब्रेड लिया है छः पीस। अब इस ब्रेड को हम बेलन से थोड़ा बेल लेते हैं, मतलब इसको हम फ्लैट करना है। बस ये ध्यान रखिए, दो चार दिन पुराना ब्रेड नहीं लेना है, नहीं तो ये जो ब्रेड है ना वो फ्लैट नहीं होगा। ब्रेड हमारी अच्छी तरह से फ्लैट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसका जो किनारे है ना वो उसे काट के हटा देते हैं। इस तरह से हम सारे किनारों को काट कर लेते हैं। आप चाहे इसे दोबारा फ्लैट कर सकते हो। अब अगला स्टेप जो है, इसे कोट करने के लिए हम एक पेस्ट बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने थ्री टेबल स्पून मैदा डाल दिया है और हाफ टी स्पून यहाँ पर नमक डाल दिया है। बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक हम पतला सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। और सारे ब्रेड को मैंने ऐसे कर लिया है। अब एक ब्रेड लेना है और इसके बीच में हमने जो चिकन के स्टफिंग बना के रख दिया था, स्टफिंग एक चम्मच भर के डाल देना है और साइड में हम सारे किनारे में पानी अप्लाई करना है। ऐसे ही हम ब्रश की मदद से सारे किनारों में पानी लगा देते हैं ताकि जो हम बनाएंगे ना तब ये खुल के नहीं आएगा। बस देखिए पानी अप्लाई कर दिया है हमने। अब इसका जो से पीछे वाला हिस्सा है ना, इसको हम ऐसे ही उठा के इसे कवर कर देते हैं अच्छी तरह से। तो बस यहाँ पर मैंने एक बना लिया। सेम प्रोसेस में हम बाकी को भी तैयार कर लेते हैं। फिर से आपको एक ब्रेड लेना है, बीच में आप चिकन का स्टफिंग रखना है और पानी अप्लाई करना है और दूसरे तरफ से आपको पार्ट उठाना है और ऐसे ही चिपका देना है। तो आप चाहे ना इस ब्रेड को ना बीच में काट के इसका काट के भी बना सकते हो। तब क्या होगा ना, हम जो पार्सल बना रहे हैं ना ब्रेड पार्सल, वो मिनी हो जाएगा, तो आपको मतलब ज़्यादा ब्रेड इस्तेमाल करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए फिर से हम ऐसे ही उठा देते हैं और इसको हम अच्छी तरह से चिपका देते हैं। बस ऐसे ही मैंने सारे को तैयार कर लेते हैं। बस सारे ब्रेड पार्सल को मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है। चलिए आप जाके इसे कोट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है सबसे पहले ब्रेड क्रम्स और यहाँ पर जो पहले हमने बना के रखा था मैदे का जो पेस्ट है ये, तो अब हम इसे कोट करेंगे। सबसे पहला जो कोटिंग है इसे हम मैदे में करेंगे, तो ऐसे कोट करेंगे। दूसरा कोटिंग जो है ना हम ब्रेड क्रम्स में करेंगे। अच्छे तरीके से हर तरफ में हम ब्रेड क्रम्स में कोटिंग करेंगे। ख़ास करके हम किनारे में अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स कोटिंग करेंगे। जब हम ऑयल में फ्राई करेंगे तब इसका जो कॉर्नर है ना वो हो लेना। सेम प्रोसेस में हम ऐसे सबको कोटिंग कर लेते हैं। बाकी सारे को भी हमने यहाँ पर कोट कर लिया है। अब इस स्टेप पर आप क्या कर सकते हो, इसे फ्रीज़र में फ्रीज़ कर सकते हो या टाइट कंटेनर में भी डाल के इसे फ्रीज़र कर सकते हो। तो इसे फ्राई करने के लिए मीडियम फ्लेम पर हम ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इस ऑयल के अंदर शामिल करेंगे हमारे ब्रेड पार्सल को। बस अब इसे हम फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पे दो से ढाई मिनट एक एक साइड को, बस दूसरे साइड को भी इस तरह का दो से ढाई मिनट इसे फ्राई करने का। तो बस यहाँ पर हमारे जो ब्रेड पार्सल है ना वो अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसके हम तेल से बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर आया है। तो चलिए इसी तरह से हम बाकी को भी फ्राई कर लेते हैं।
तो बस यहाँ पर बन चुके हैं बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार अंदर से फ्लेवर वाली हमारी ब्रेड पार्सल। तो इसे मैं केचप के साथ सर्व करूँ क्योंकि ये ब्रेड पार्सल है क्रिस्पी, इसे केचप के साथ ही अच्छा लगेगा। तो आज के इस ब्रेड पार्सल की रेसिपी आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। तब तक के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।